नमस्कार, मैं सुमनलता, आप देख रहे हैं जेड न्यूज़ डिजिटल मीडिया। विश्व हिंदू सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष अरुण पाठक पर एक नेपाली युवक का सिर मुंडन करते हुए उसका वीडियो वायरल करना काफ़ी महंगा पड़ गया है। उनके विरुद्ध भेलूपुर थाने में मुकदमा दर्ज किया गया है। बता दें, जब यह वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ तो भेलूपुर police ने मामले को संज्ञान में लिया। मामले को संज्ञान में लेते हुए उन पर मुकदमा दर्ज किया है। nepali pm ओपी ओली के बयान के बाद विश्व हिंदू सेना ने एक पोस्टर जारी किया था। पोस्टर में हिंदू सेना ने ये चेतावनी दी थी कि नेपाली प्रधानमंत्री अपने बयान को वापस लेते हुए माफ़ी मांगे, नहीं तो भारत में नेपालियों को गंभीर परिणाम भुगतने होंगे। जिसके बाद अरुण पाठक ने स्वयं गुरुवार को अपने फेसबुक पर नेपाली युवक के मुंडे हुए सिर को और उस पर श्री राम लिखी वीडियो डाल दी।
देखिए, आज एक वीडियो एक वायरल हुआ है। इसमें एक अरुण पाठक नाम का एक व्यक्ति है जो कि एक संगठन चलाता है। उसके द्वारा एक व्यक्ति का बाल शेव करवा करके उसका वीडियो बना करके फेसबुक पर डाला गया है और उसको नेपाल के प्रधानमंत्री के एक वक्तव्य से कनेक्ट किया गया है। उसके विरोध में उसके द्वारा एक कार्य किया गया है। इस संबंध में उसके द्वारा एक पोस्टर भी जारी किया गया था। इस पूरे प्रकरण को बहुत ही गंभीरता से लेते हुए थाना भेलूपुर पे आज समुचित धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया जा रहा है। जिसके द्वारा कृत्य किया गया है उसके संबंध में पूरी जानकारी कर रहे हैं, उसकी गिरफ्तारी के लिए प्रयास किया जा रहा है। बहुत ही इसमें सख्त कार्रवाई की जा रही है।
आज की खबर में बस इतना ही। ऐसे ही खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें जेड न्यूज़ डिजिटल मीडिया के साथ।